आइए दोस्तों, आज हम आपको बच्चों की लंगोट बनाना बताएंगे, उसको किस तरीके से आप आसानी से बना सकते हैं। तो ये हमने कपड़ा लिया है क्योंकि आजकल गर्मी का मौसम है और आजकल अगर बच्चों को पूरा दिन हगीज़ पहना के रखो तो दाने निकल आते हैं। तो इसलिए आप अगर अपने घर में आप आराम से अगर ये बना लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि बच्चे भी थोड़े से कंफर्टेबल रहेंगे, क्योंकि बच्चे ना थोड़ा परेशान हो जाते हैं, क्योंकि हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं तो वो उनको डायपर पहनाओ ना तो वो कहते थे रहते हैं उतारो उतारो उतारो, क्योंकि उनको ना दाने हो जाते हैं वहाँ पे। तो ये हमने कपड़ा लिया है, ये हमारे पास कपड़ा था तकरीबन एक मीटर के करीब है। तो ये देखिए इसको इस तरीके से हम ये जो कपड़ा है इसको इस तरीके से त्रिकोण फोल्ड करेंगे। ये देखिए जैसे समोसा कट होता है उस तरीके से इसको हम ले लेंगे। और लेने के बाद में देखिए इसको हम यहाँ से देखिए इस तरीके से मैं दिखा दूँ एक मिनट आपको फोल्ड करते हुए, जैसे ये चीज़ है। अब ये देखिए ये यहाँ से चौदह इंच का इस तरीके से देखिए निशान लगा लें और चौदह इंच का निशान लगाने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड कर दें। ये देखिए ऐसे करके, क्योंकि ये चौदह इंच का अगर बच्चा थोड़ा सा हेल्थी भी होगा तो भी उसको आ जाएगा। चौदह भी ले सकते हैं आप, तेरह भी ले सकते हैं, बारह भी ले सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इसको ये काट लें, ये आसानी से बिल्कुल देखिए सिंपल तरीके से देखिए ये कट जाता है। ये देखिए ये इस तरीके से ये कट गया, बिल्कुल इजी तरीका है बिल्कुल इसका काटने का। तो इसको देखिए ये काट लिया। अब काटने के बाद में देखिए इसको हम इधर रख देते हैं। ये जो कपड़ा है इस कपड़े को हम लेंगे, इसमें से क्या करेंगे, जो हमने जो डोरी बांधनी होती है वो डोरी देखिए, क्योंकि इसको बड़ा तो बांध नहीं सकते, तो ये दस इंच के है, तो दस इंच ये हमारा काफ़ी है। तो इस तरीके से ये देखिए डेढ़ इंच का ये काट लेंगे। और एक यहाँ पे तो छोटी सी लुप्पी लगती है, उसको भी इतनी ही चौड़ी हम देखिए काट लेंगे। दस इंच काफ़ी है। अगर अब देखिए ये कपड़ा हमारे पास ये आ गया ज़्यादा, तो हम एक काम करते हैं, इसको एक दो इंच और बढ़ा देते हैं। दस की जगह हम बारह इंच कर लेते हैं। तो बारह इंच के ये देखिए दो पीस इस तरीके से, ये देखिए ये जो हमारे साइड में आएंगे, और एक ये जो हम तीन इंच का करीब इस तरीके से एक अंदाज़न तीन साढ़े तीन इंच, ये साढ़े तीन इंच का है, ये इस तरीके से काट लेंगे। क्योंकि इसको देखिए एक तो बारीक ज़्यादा ना बनाए, क्योंकि बारीक चीज़ जो होती है ना वो जब बांधेंगे ना वहाँ पे तो बच्चों को कई बार होता है कि वो चुभ जाती है, तो इसलिए इसको इस तरीके से ये पट्टी बनाए तो पट्टी जो है ना मुलायम रहती है। तो इसको सीखने के लिए चलिए चलते हैं मशीन पर। ये देखिए इसको इस तरीके से हम ये रख देंगे यहाँ पे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए ये बनाएंगे, ये डोरी है, इसको देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे ऐसे करके।
और यहाँ पर पक्का कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे। कई बार क्या होता है ना, धागा एकदम टूट जाता है, थोड़ी सी सिलाई लगाओ, इसीलिए ये धागा टूट गया था। ये देखिए इस तरीके से ये ये दूसरी वाली भी, ये देखिए ऐसे, ये देखिए ये दोनों बन गई। अब ये जो छोटी वाली जो लगानी है इसको भी इसी तरीके से देखिए, इतनी ही चौड़ी इसको भी बना लें। क्योंकि देखिए क्या है कि ये इस तरीके से बनाने से ये होता है कि अगर आप घर में अगर बना लेंगे ना तो हर समय बच्चों को आप डायपर नहीं पहनाएंगे तो उनके जो बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। देखिए हम लोग भी होते हैं तो हर समय अगर जीन्स की पैंट वगैरह कुछ भी पहने रहते हैं तो पसीना आ जाता है, तो बहुत ही ज़्यादा इरिटेट होते हैं। इसलिए बच्चों को भी क्या करें, बच्चे बच्चे वैसे बोल नहीं सकते तो वो या तो रोएंगे या फिर उस चीज़ को खींचेंगे। ये देखिए ये इस तरीके से देखिए ये जो है इसको इस तरीके से ऐसे करके और यहाँ पे इसके कोने पे इस तरीके से देखिए ये सिल देंगे पहले। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये बिल्कुल ही इस तरीके से ऐसे करके सिल लेंगे। जब सिलाई लगाएंगे तो वो इसमें दब जाएगा। ये देखिए इस तरीके से फिर इसको ऐसे करके यहाँ से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए आराम से, बहुत आसान है ये घर में बनाना। देखिए इस तरीके से आप बनाएं। ये देखिए, और यहाँ पे सिलाई पक्की कर दें और दो इंच के करीब इसको इस तरीके से ऐसे करके छोड़ दें ताकि हम यहाँ से इसको पलटेंगे। और एक चीज़ और है कि इस साइड में मैं ये लगाना भूल गया, तो देखिए इसको मैं लगा देता हूँ इधर, वो अभी मैं वहाँ से खोल के लगा दूँगा। देखिए इस तरीके से इसको बस ऐसे करके लगा के और यहाँ पे इस तरीके से देखिए पक्का ज़रूर कर लें। अब ये देखिए जो यहाँ पे हमने ये कोने पे ये सिलाई लगा दी थी, इस सिलाई को थोड़ा सा देखिए इस तरीके से खोल लेंगे और खोलने के बाद में इसको इसके अंदर देखिए आसानी से ये ऐसे करके देखिए डाल देंगे। ये देखिए ऐसे करके, क्योंकि देखिए भूल चूक हर किसी से हो जाती है, भूल जाते हैं। अब जल्दी में मैंने लगाने गया तो वो मुझे पता चल गया मैंने वहाँ पे लगा रखी है, वही दिमाग में रही, तो मैंने इसी तरीके से, क्योंकि ये इस तरीके से बता रहा हूँ मैं ताकि ये गुम रहेगा। लगाने के लिए तो आप इसको कच्चा ऊपर से भी लगा देंगे, वो ज़रा थोड़ा ना गंदा लगता है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इसको इस तरीके से काट देंगे और ये धागा काट लेंगे। काटने के बाद में ये देखिए इसको इस तरीके से पकड़ेंगे, ये देखिए ऐसे करके, और ये इस तरीके से देखिए। तो ये बहुत आसान है और आसान भी है। देखिए अब तो पहले तो ये डायपर वगैरह नहीं आते थे, पहले घर में यही चीज़ें बनती थी, तो इससे बहुत सारा ये होता है कि बच्चों को बहुत आराम रह मिलता है, बहुत रिलैक्स रहते हैं। हाँ ये एक चीज़ है कि वो बच्चे बाथरूम वगैरह करते हैं तो बिस्तर वगैरह गीले हो जाते हैं, वो एक अलग चीज़ है, मगर ये है कि बच्चों को थोड़ी सी परेशानी से भी बच जाते हैं। तो ये देखिए ये इस तरीके से, अब ये यहाँ से इस तरीके से देखिए इसको सिलाई लगाएंगे ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, और ये सिलाई ऐसे करके। देखिए अब ये सिलाई लगा ली, ये जगह और होती है, अगर आप सिलाई लगाना चाहते हैं यहाँ पे तो लगा लें, अगर सिलाई नहीं लगाएंगे तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जोड़ भी नहीं है। तो ये इस तरीके से आप सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए ये इस तरीके से यहाँ पे आएगा। अब ये जब बच्चों को पहनाएंगे तो ये चीज़ इस तरीके से इसमें ऐसे करके डालेंगे, देखिए ये देखिए ऐसे करके, और ये इस तरीके से जब ये दोनों चीज़ ऐसे करके पड़ जाती है ना, तो बच्चों को फिर ऐसे करके जब आप पहनाएंगे ये चीज़, तो इसको इस तरीके से देखिए ऐसे करके बांध देंगे। तो ये थोड़ा हेल्थी बच्चा होगा ना, उसके भी आ जाएगी ये। तो ये इस तरीके से आप उनको पहनाएंगे तो पहनने के बाद में ना बच्चा बहुत कंफर्टेबल महसूस करता है। तो इस तरीके से आप ये लंगोट बना सकते हैं अपने घर में। तो वीडियो कैसी लगी आपको, लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों एक चीज़ और ये, आप कमेंट में लिखेंगे कुछ भी, आप जो चीज़ लिखेंगे कोशिश करेंगे हम कि आप अपने कमेंट में लिख के बताएं हमें कि आप क्या देखना चाहते हैं, क्या आप सीखना चाहते हैं, तो कोशिश करेंगे हम। हम ये नहीं कहते कि जो आप बोलेंगे हम बना देंगे, कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप लोगों का साथ रहा तो आगे भी हम बहुत कुछ बनाएंगे और आप लोग देखते रहेंगे, और आप लोग ज़रा इसी तरीके से हमें प्यार देते रहेंगे। तो देखिए हम लोग मेहनत करते हैं, तो आप लोग ज़रा अगर लाइक करेंगे तो ज़रा हमें भी ज़रा थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा, तो उससे ज़रा थोड़ा सा दिल खुश होता है। तो इसी तरीके से आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। Thank you for watching.